मेरे दोस्तों, जिसकी शुरुवात होती है, उसका अंत सुनिश्चित है, जो आया है, वो जाएगा, आना अच्छा लगता है, जाना दिल को दुखाता है, लेकिन जो बड़े दिल वाले लोग होते हैं, वो जिस तरह आने में खुश होते हैं, जाने में भी अपने दिल के दर्द को दबा करके मुस्कुराते हैं, मुझे लगता है, कि आपकी जो मुहबबत है, आपका जो प्यार है, वो आपके दिल और दिमाग पे च्छा गया है, इसके लिए मैं ताउम्र आपका मश्कूर और मम्नून रहूंगा, हम जिसे प्यार करते हैं, उससे मिलना चाहते हैं, उससे दूर होना नहीं चाहते हैं, लेकिन जैसा मैंने कहा कि प्यार पाने का ही नाम नहीं है, प्यार खोने का नाम है, प्यार मिटाने का नाम नहीं है, प्यार मिटने का नाम है, प्यार आने का नाम ही नहीं है, प्यार जाने का भी नाम है, अगर देह से तुम जुड़े होगे, तो मैं कहीं जाओंगा, तुम कहीं जाओगे, बिछड जाएंगे, और अगर दिल से जुड़े होगे, तो मैं तुम्हारे दिल में धड़कन की तरह धड़कूंगा और तुम मेरी सांसों में बसे रहोगे मेरी सांसों में बसे रहोगे मेरा एक बहुत अच्छा संकीरतन जो बहुत हिंदुस्तान में नहीं बलके अमेरिका और युनाइटिट किंड़म के कई टेलिवीजन चैनल पर जो हमारे हुआ भारत वासी रहते हैं उन्होंने बहुत उसको सराह है उसमें दो-तीन दोहे हैं जिसमें एक है ये दन काचा कुम्भ है ये दन काचा कुम्भ है ये जो शरीर है ये घड़े की तरह है वो भी कच्चा पका हुआ नहीं जिस पे इतना इतना आता है ये दन काचा कुम्भ है लिये फिरेथा साथ ये दन काचा कुम्भ है लिये फिरेथा साथ ये दन काचा कुम्भ है लिये दन काचा कुम्भ है लिये दन काचा कुम्भ है लिये दन काचा कुम्भ है जटका लागा पूठ गयो अरे उच्छना आयो हा त्रिकन्हिया उच्छना आयो हा उसको भजो अम नमो नारायना हर योग नमो नारायना हर योग नमो नारायना चिडी चाँच भर ले गई चिडी चौच भर ले गई सागर घटो ना नीर चिडी चौच भर ले गई सागर घटो ना नीर दान की ये धन ना घटै अरे कह गई संत फकीर कनैया कह गई संत फकीर हयो नमो नारायना जो मूसे बोलेंगे उनका जीवन सफल होगा जिन्होंने अब तक दाली ना बजाईये इसमें बजाएं यहो हर्यों नमो नारायना हर्यों नमो नारायना हर्यों नमो नारायना कागा सबतन खाईयो प्रार्थना कैसी हो? हम प्रार्थना करते हैं भगवान हमें ये दे दे ये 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 दे थकते हैं नहीं मांगते मांगते प्रार्थना कैसी हो कागा सबतन खाईयो कागा सबतन खाईयो चुन चुन खईयो मास, कागा सबतन खाईयो से चुन चुन खईयो हरी मिलन की आस कणईया हर्यों कर मों नारायना बोलो, सारे बोलो में बिरहन ऐसो जली कोईला भाई नाराख कनईया में बिरहन ऐसो जली कि अपरे बिरहन राई नारादा कि अपरे बिरहन आरादा सब गाओ, हम सब पत्ते की तरह हैं एक दिन डाल से टूट जाएंगे नजाने कितने लोगों को आप कंधे पे रख करके छोड़ाएं और कुछ लोग तुम्हें भी छोड़ाएंगे पत्ता टूटा डाल से पत्ता टूटा डाल से सारे बोलो पत्ता टूटा डाल से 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 अब के बिछड़े कब मिले अरे तूर बसेंगे जाए कनी या तूर बसेंगे जाए हरी ओम नभो नारायना हाथ जोतके हरी ओम नभो नारायना प्रियो नारायना ओम नारायना हरी ओम नारायना ओम नारायना आचार जी आपने आज की शाम को इतना सफल बनाया हमारे पर सद नहीं हम कैसे आपको इसका बहार पर कट करें आचार जी की माया देखी आपने इनकी लीला देखी आपने आचार जी के कैसेट शीडी और अडिय पुक्स बाहर लगे इस टॉल प्ह४ चाहिए उपलब्द हैं जिन साथियों को चाहिए वो ले सकते हैं आचार जी के द्वारा कलकी धाम के द्वारा क्रियेटेड बायो फार्मिंग से धूब पती भी उपलब्द हैं आज बायो फार्मिंग का यूग है और आज के कारकरम को समापन की ले जाने से पहले I shall pay my great thanks to Mr. K.K. Gautam who has been chief guest today here so I request Mr. Giri, Mr. Neera Sharma and Mr. Sunil Chaudhary who are the pillars of this program to come jointly and offer a salt to Mr. K.K. Gautam he is the chief guest of the program today please Mr. Giri join him आईए भाई साथ इस राम को हमेशा हमेशा के लिए रहेगा and K.K. Gautam साब ने जो time इतने लंबा निकाला we don't have words to express our thanks for his this gesture and he has also accepted he has consented to be the chief guest of the program this is really a pleasure to us let's give a big hand to Mr. Gautam जिंदगी में कुछ ऐसे ऐसे दोस्त होते हैं and many many friends whose name I don't want to mention from this dice to mention name is not enough but I remember those people who have given their court ऐसे लोग होते हैं जो जिंदगी में दो कदम साथ चलते हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं जो चार कदम साथ चलते हैं एक ना एक दिन सब छूट जाते हैं अगर कोई साथ देता है तो वो परमात्मा का सुमिरन है और दोस्तों की दुआएं हैं और दोस्तों की महबबत है आप सब हमेशन खुश रहें हमारे शास्त्र कहते हैं सर्भे भवन्त सुखिना सर्भे सन्तु निरामया सर्भे भद्रानी पस्यन्तु मा कश्चित्क भाग भवेत हमारे बीच में जो माँ प्रिया साध्वी हैं मैं इनका कोटी-कोटी धन्यवाद आप सब की तरफ से करता हूँ इन्होंने नंगे पैर सारे हिमाले को नापा है शीत में कांटों से भरी राहों पर तपस्या की है बाल अवस्था से साध्वी हुई एक बार जोरदार इनका अविनन्दम केके गौतम जी को आप जानते हैं के वो यहां पर पुलिस अधिकारी रहे केके गौतम जी को आप जानते हैं के आरूशी मर्डर केस को इनों ने खोला केके गौतम जी को पूरे दुनिया के टेलिवीजन चैनल ने बिग हैंड लेट्स गिफ बिग हैंड सारी नौइडा की पुलिस और उत्तरप्रदेश की पुलिस कह रही थी के आरूशी का मर्डर हेमराज नाम के नौकर ने कर दिया और उस पे केस दर्ज कर लिया केके गौतम जी ने कहा के हेमराज तो ये मरा पड़ा है उपर छट पे किसी ने नहीं देखा ये इन्हों ने देखा ये गौतम साब का ही था ये अमनों तजर्बा लंबे 40 साल का तजर्बा इनकी राष्ट भक्ती इनकी कर्तब निष्ठा वाकई काबिल तारीफ है लेकिन एक केके गौतम को मैं जानता हूँ जो बहुत ही दिलेर और हर दिल अजीज महभूब एक इनसान है मैं इनकी गदर इनका सम्मान इनसे प्यार इसलिए नहीं करता हूँ कि ये पुलिस अधिकारी है इसलिए भी नहीं करता हूँ कि इनके बहुत-बहुत बड़े शिक्षन संस्थाएं है इसलिए भी नहीं करता हूँ कि सिंगापूर और तमाम बाहर के मुलकों में इनकी कंपनिया इनके बहुत नजदी की लोगों का जो बिजनस है बहुत बड़ा है मैं सिर्फ इनकी तारीफ एक बात को करता हूँ कि ये नहायती खुबसूरत इनसान है जिसके दिल में खिदुमत का एक ऐसा जजबा है जिसकी तारीफ किये बिना मैं रहता नहीं हूँ मुझे बहुत खुशी हुई यहां करके मैं गाजियवाद बहुत आता हूँ गाजियवाद से मेरा बहुत करीब का रिष्टा है यहां बहुत से ऐसे चेहरे हैं जिनोंने मेरा बहुत साथ दिया है हमारे साथ आए ग्यानदीब जी और तुलसी जी और ये जितने भी हमारे दिख विजय, नी तू, इन सब को एक प्यार मिलता है हमसे और एक समान और एक प्यार इन से हमें मिलता है इसलिए ये सफर चलता रहता है ऐसे ही आज के बाद एक वचन देके हम जाते हैं, सुनील चौधरी एक जमाने में हमारे साथ राजनीती किया करते थे, आज ना मैं सीनियर लीडर की हैसियत से इन्होंने बुलाया, ना मैं अपने साथी के समझ के आया, इन्होंने एक प्यार से परवाना भेजा और मैं भागा सत्यार्थी जी के विशे में क्या कहूं, कितने अच्छे शब्दों का प्रियोग, कितनी अच्छी भाशा, कितने अच्छे खयालात, बैंक के इतने बड़े अधिकारी हैं, लेकिन यहां कई दिन से ऐसे भाग दोड़ कर रहे थे, जैसे क्या, एक बहुत ही किसी आश्रम के सेवादार है, हमारे बीच में राजेश भारत द्वाज जी, राम प्रकाश जी, त्यागी जी, जेपी शर्मा जी, पूनम जी, पता नहीं, इदर से अरोन, रीता, त्यागी, पता नहीं, दूर दूर वो सब लोग बैठे मुझे दिखाई दे रहे हैं, कल की धाम संभल से आ विचारे दूर से आए थे, कुछ लोग चले गए हैं, दिलेर मेंदी आए, सब का तहे दिल से शुक्रिया, और कल की धाम की तरफ से आपको, आपके परिवार को कोटी-कोटी आशिरवाद, कोटी-कोटी साधुबाद, मैं प्रार्थना करता हूँ भगवान से, के युहीं, गुन गुनाते रहो, मुस्कुराते रहो, जिन्दगी घीत है, इसको गाते रहो। कोटी-कोटी आशिरवाद देता है, हमारे साथ जितने भी लोग जुड़े हैं, आस्था चैनल से, कात्यानी चैनल से, और टेलिवीजन के और इलक्टोनिक मीडिया जगत्स के, सब लोगों का साधुबाद, प्रिंट मीडिया का साधुबाद, तमाम पत्रकारों का लोगों का साधुबाद, हिर्दे की अनंत गहराई से उठती हुई पवित्र भावनाओं से, आप सब को मैं वंदन करता हूं, नमन करता हूं, प्रभु से प्रार्थना करता हूं, के आप सब खुश रहें, आपके चेहरे की मुस्कुराट, मेरा इनाम सिद्ध होगी, मेरा इनाम सिद्ध होगी, जब भी मन करें, जब भी मन करें, हम से मिलने का आख बंद करना, मैं चला आउंगा, और अगर देहिक रूप से मिलना चाहते हो, तो यहां से 140 किलो मीटर दूर गंगा के तट पर, एक छोटी सी जगा है, वहां हमने कल की धाम बनाने का संकल्प लिया ह आज तक दुनिया में जितने भी धाम हैं, जितने आश्रम हैं, वो भगवान के उन स्वरूपों के नाम हैं, जो अब तक आ चुके हैं, लेकिन हमने भगवान के कल की रूप के आने से पहले, उनके आने से पहले, उनके नाम का धाम बनाने का संकल्प लिया है, हम कल की धाम बनाने जा रहे हैं, आप सब का सहयोग, आप सब की महबबत, आप सब का साथ, मुझे चाहिए इनी शब्दों के साथ, इनी भावनाओं के साथ, यहां के जो इस होटल के जो मैनेजर हैं सकसेना जी, परिभार सहीत उनको मेरा बहुत-बहुत आशिरवात, अब वही समय आ गया के पता तूटा डाल से, ले गई पवन उड़ाए, अब के बिछड़े कब मिलें, दूर बसेंगे जाएं, दूर बसेंगे जाएं